नमस्कार दोस्तों दोस्तों मैं अभिषेक कर्ण एक बार फिर से आप सभी का कॉन्सेप्ट टाइम के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर स्वागत करता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि इस महामारी के दौर में आप अपने घर पर स्वस्थ होंगे और अपने परिवार का बराबर ध्यान रख रहे होंगे। दोस्तों, हमने पिछली वीडियो में पॉलिटी स्टार्ट की थी और क्लास सिक्स की NCERT में पॉलिटी का चैप्टर थ्री कवर किया था और आज हम पहुँच चुके हैं चैप्टर फोर पर। और चैप्टर फोर क्या है? चैप्टर फोर है की elements of a democratic government, यानी लोकतांत्रिक सरकार के मुख्य तत्व। जो हमने पिछले चैप्टर में पढ़ा था वो पढ़ा था what is government, सरकार क्या है। यहाँ पर हम क्या पढ़ेंगे कि लोकतांत्रिक सरकार की कुछ विशेषताएं और लोग लोकतांत्रिक सरकार में या लोकतांत्रिक प्रक्रिया में किस प्रकार अपनी भागीदारी सुनिश्चित करते हैं, यानी हम आम नागरिक कैसे लोकतंत्र में भाग लेते हैं। तो पिछले जब हमने पिछला चैप्टर कवर किया था तो उसमें हमने क्या पढ़ा था? उसमें हमने पढ़ा था कि सरकार क्या होती है, सरकार कितने प्रकार की होती है। तो जो प्रकार हमने पढ़े थे दो प्रकार के, एक हमने पढ़ा था लोकतांत्रिक सरकार और दूसरा हमने पढ़ा था राजतंत्री सरकार। तो उसमें से जो लोकतांत्रिक सरकार थी जो भारत में है, यहाँ पर हमें उसके आगे बढ़ते हुए उस लोकतांत्रिक सरकार के कुछ की एलिमेंट्स या मुख्य तत्व पढ़ना है। या अगर आसान शब्दों में इसे मैं कहना चाहूँ तो इस चैप्टर में हमें क्या देखना है, पहले तो हमें लोकतांत्रिक सरकार के कुछ गुण देखने हैं, कुछ विशेषताएं देखनी है, और फिर हम ये देखेंगे कि लोग इस लोकतांत्रिक प्रक्रिया में अपनी भागीदारी को कैसे सुनिश्चित करते हैं। तो चलिए बिना वक्त गवाए अधिक से अधिक समय कंटेंट पर देते हैं और शुरू करते हैं चैप्टर। तो चैप्टर का नाम तो पता चल गया आप लोगों को कि चैप्टर नंबर फोर क्लास सिक्स की NCERT है, पॉलिटी की। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले कहा गया है कि जो लोकतांत्रिक सरकार के चार मुख्य तत्व या की एलिमेंट्स हैं, उसमें पहला कौन सा है? पार्टिसिपेशन यानी भागीदारी। पहला क्या है कि लोग लोकतांत्रिक, जो लोकतांत्रिक गवर्नमेंट है या लोकतांत्रिक प्रोसेस है उसमें कैसे अपनी भागीदारी सुनिश्चित करते हैं या कैसे भाग लेते हैं। तो सबसे पहले क्या है, लोकतंत्र की एक खास विशेषता क्या है, लोगों की भागीदारी। उसके पश्चात सेकंड जो की एलिमेंट है वो अदर वे ऑफ पार्टिसिपेशन, यानी डायरेक्ट चुनाव प्रक्रिया में भाग लेने के अतिरिक्त और कौन से लोकतंत्र को प्रभावित करने के तरीके हैं। तीसरा, लोकतंत्र में अगर विवाद होते हैं तो उन विवादों का समाधान कैसे होगा। और चौथा, समानता और न्याय सुनिश्चित करना, यानी इक्वालिटी एंड जस्टिस जो है उसको सुनिश्चित करना। तो अभी कुछ समझ में नहीं आया होगा, लेकिन जैसे जैसे धीरे धीरे हम आगे बढ़ेंगे तो आप विस्तार से इन टर्मिनोलॉजीज किया मतलब समझ पाएंगे या मीनिंग समझ पाएंगे। तो चलिए सबसे पहला जो एलिमेंट है लोकतंत्र का उसकी बात करें <clears throat> कि लोकतंत्र का जो मुख्य तत्व है या की एलिमेंट है उसमें पहला जो की एलिमेंट है वो है भागीदारी। इसको समझने का प्रयास करते हैं। तो कहा गया है कि लोकतंत्र में लोग निर्णय लेते हैं।
कह रहे हैं कि लोकतंत्र या जो डेमोक्रेटिक प्रोसेस है या लोकतंत्र है, उसमें निर्णय कौन लेता है? उसमें निर्णयकर्ता लोग होते हैं। पहली चीज, कैसे? चुनाव में वोट देकर वो अपने प्रतिनिधि को चुनते हैं। लोकतंत्र में क्या होता है, जो शक्ति होती है, जो पावर होती है, वो मेरे आपके जैसे आम नागरिकों के हाथ में होती है। कैसे? वो चुनाव में वोट देकर अपने प्रतिनिधि या रिप्रेजेंटेटिव को चुनते हैं और उसको आगे भेजते हैं। ये प्रतिनिधि लोगों की तरफ से निर्णय लेते हैं। अब लोकतंत्र में जो निर्णय होते हैं वो कौन लेता है? वो हम और आप नहीं लेते, हमारे द्वारा भेजे गए जो प्रतिनिधि होते हैं वो लोकतंत्र में निर्णय लेते हैं। लेकिन यह मानकर चला जाता है कि प्रतिनिधि जो है निर्णय लेते वक्त लोगों की ज़रूरतों और मांगों का, मांगों को ध्यान में रखेंगे। कह रहा है कि हमारे द्वारा चुने गए या भेजे गए जो भी प्रतिनिधि होते हैं, जब वो निर्णय लेते हैं लोकतंत्र में, तो ये मान के चला जाता है कि वो लोगों की ज़रूरतों और मांगों को ध्यान में रखेंगे। एग्जाम्पल, सरकार को लगा कि भारत में गरीबी बहुत है या तो या रोजगार नहीं है, तो उसके लिए क्या आया? मनरेगा आया, और मनरेगा के तहत अकुशल श्रमिकों को, लोगों को रोजगार दिया गया। कितने दिन का? सौ दिन का। तो क्या हुआ, लोगों को, लोगों की जो समस्याएँ थी या लोगों की ज़रूरतों को सरकार ने समझा, या लोगों की जो मांग थी रोटी कपड़ा और मकान, उसके तहत क्या हुआ, उसको सरकार ने समझा। तो ये मान कर चला जाता है कि लोकतांत्रिक प्रक्रिया में जो भी सरकार निर्णय लेती है वो क्या होता है, वो लोगों को ध्यान में रखकर लिया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट कह रहा है कि सभी सरकारों को एक निश्चित समय के लिए चुना जाता है और भारत में यह अवधि पाँच वर्ष की है। ये पॉइंट कह रहा है कि जो भी सरकारें हैं, सभी सरकारों को भारत में पाँच वर्ष के लिए चुना जाता है, यानी एक निश्चित समय के लिए चुना जाता है। और वो अवधि क्या होती है, वो अवधि या टाइम पीरियड पाँच वर्ष का होता है। <clears throat> दुनिया के अन्य देशों में अलग-अलग अवधि होती है। जैसे आप अमेरिकी राष्ट्रपति का चुनाव देखिए तो राष्ट्रपति का कार्यकाल चार वर्ष का होता है, लेकिन अगर भारत की बात करें तो यहाँ पर जो सरकार चुनी जाती है उसकी अवधि कितनी होती है, पाँच वर्ष की होती है। नेक्स्ट पॉइंट कह रहा है कि चुनाव का समय लोगों के लिए वह घड़ी है जब वे लोकतंत्र में अपनी ताकत को महसूस करते हैं। यानी दो कीवर्ड्स को मैं अंडरलाइन कर रहा हूं या सर्किल कर रहा हूं, चुनाव और ताकत। ये जो इलेक्शन होते हैं या चुनाव होते हैं, दरअसल ये आम नागरिकों को या जनता को अपनी ताकत महसूस करवाते हैं। कैसे? क्योंकि इसी के माध्यम से लोग अपनी पसंद के प्रतिनिधियों को चुनकर उन्हें आगे भेजते हैं, संसद में भेजते हैं या विधानसभा में भेजते हैं।
इस तरह से नियमित चुनाव होने से लोगों का सरकार पर नियंत्रण बना रहता है। अगर नियमित चुनाव होते रहेंगे तो लोगों का सरकार पर नियंत्रण बना रहेगा। क्यों? क्योंकि पता है सरकार को कि पाँच वर्ष के बाद फिर से आम नागरिकों के बीच या आम जनों के बीच वोट मांगने के लिए जाना पड़ेगा और अपने द्वारा किए गए कृत्यों के लिए सफाई देनी पड़ेगी, उन्होंने जो भी निर्णय लिए हैं उसका आधार बताना पड़ेगा। इसलिए लोगों का चुनाव के द्वारा क्या होता है, सरकार पर नियंत्रण बना रहता है। इसके विपरीत अगर हम राजतंत्रीय प्रक्रिया की बात करें तो वहाँ पर कल हमने क्या पढ़ा था, वहाँ पर हमने पढ़ा था कि राजतंत्र में क्या होता है, पब्लिक का या जनता का राजा या रानी के ऊपर नियंत्रण नहीं होता है। इसका सबसे बड़ा कारण क्या है कि राजा और रानी अपने पूरे जीवन भर क्या रहते हैं, पद पर बने रहते हैं, उन्हें पद जाने की आशंका नहीं होती है। लेकिन लोकतंत्र में सरकार को लगता है अगर उन्होंने ढंग से काम नहीं किया तो जनता पाँच वर्ष बाद क्या करेगी, हमें बदल देगी। इसलिए जवाबदेहिता निर्धारित करता है कौन, लोकतंत्र। अब लोकतंत्र में भागीदारी के कुछ अन्य तरीके भी हैं। यहाँ पर आप सीधे चुनाव प्रक्रिया में डायरेक्ट लोकतंत्र में भाग ले रहे हैं। कैसे? अपने प्रतिनिधियों को चुनकर सरकार, आप अपने प्रतिनिधियों को चुनकर भेजते हैं, उसी से सरकार बनती है और वो सरकार आपके लिए निर्णय लेती है। और ये माना जाता है कि सरकार जो भी निर्णय ले रही है उसमें क्या है, उसमें वो आपकी ज़रूरतों और मांगों को ध्यान में रख रही है। नेक्स्ट पॉइंट ये कह रहा है कि सॉरी, नेक्स्ट हेडिंग ये कह रही है, पॉइंट कहना उचित नहीं है। अगर हम नेक्स्ट हेडिंग पर आ जाएं तो ये कह रही है भागीदारी के अन्य तरीके कौन से हैं, यानी भागीदारी के अन्य तरीके कौन से हैं, इसका मतलब समझिए। फर्स्ट पॉइंट पर आए तो कहा गया है चुनाव पाँच वर्ष में एक बार होता है। क्या कह रहा है? कह रहा है कि चुनाव जो है वो पाँच वर्ष में एक बार होता है, तो वोट देने के अलावा लोकतांत्रिक सरकार के निर्णयों और नीतियों में लोगों के भाग लेने के और भी कई तरीके हैं। यहाँ पर कह रहा है कि अगर आप भारत की बात करो तो चुनाव पाँच वर्ष में एक बार होता है, तो सरकार पर क्या कुछ अन्य माध्यमों के द्वारा नियंत्रण लगाया जा सकता है? बिल्कुल लगाया जा सकता है। और इस जो हेडिंग का सारांश है या मतलब है या क्रक्स है वो यही है कि वो अन्य कौन से ऐसी चीज़ें हैं जो हमें सरकार की नीतियों को नियंत्रण करने में सहायता करती हैं। तो यहाँ पर क्या कह रहा है कि लोग सरकार के कार्यों में रुचि लेकर और उसकी आलोचना कर कर, आलोचना, पहले तो लोग सरकार के कार्यों में रुचि लें और उसके पश्चात यदि लोगों को ये लग रहा है कि सरकार की ये खास नीति या कार्य जो है उचित नहीं है तो उसकी आलोचना भी कर सकते हैं।
अपनी भागीदारी निभाते हैं। अगर आप सरकार के कार्यों में रुचि लेते हो, कैसे? जैसे सरकार कहीं पर कुछ, सरकार चुनाव प्रचार में ज़्यादा खर्चा करती है और आप उसकी आलोचना करते हो, तो इसका मतलब क्या हो रहा है कि आप अगर सरकार की आलोचना कर रहे हो कि वो चुनाव प्रचार में ज़्यादा खर्चा कर रही है, तो इसका मतलब क्या हुआ <clears throat> कि आप अपनी भागीदारी निभा रहे हो। यहाँ पर क्या है, यहाँ पर तब की बात है जब सरकार चुन ली गई और पाँच वर्ष का कार्यकाल अभी पूरा नहीं हुआ, तो आपके पास एक ऑप्शन है कि आप सरकार के कार्यों में रुचि लो और उसकी आलोचना करो। नेक्स्ट अगर हम पॉइंट देखें, नेक्स्ट पॉइंट देखें तो यहाँ पर क्या कह रहा है, कई ऐसे तरीके हैं जिसके द्वारा लोग अपनी राय व्यक्त कर सकते हैं। यहाँ पर कह रहा है कि कई ऐसे तरीके हैं जिसके द्वारा लोग अपनी राय को व्यक्त कर सकते हैं और सरकार को यह एहसास दिला सकते हैं कि वो गलत कर रही है या उसे क्या करना चाहिए। कई ऐसे तरीके हैं जिसके द्वारा लोग अपनी राय व्यक्त कर सकते हैं और सरकार को यह समझा सकते हैं कि उसे क्या कार्यवाही करनी चाहिए। मतलब ये कह रहा है कि कई ऐसे तरीके हैं जिससे लोग सरकार को ये समझा सकते हैं कि वो जो कर रही है वो उचित नहीं है और उसे क्या करना चाहिए। इन तरीकों में धरने, जुलूस निकालना, हड़ताल करना, हस्ताक्षर अभियान करना, इस प्रकार आदि शामिल हैं। इस प्रकार की प्रक्रियाओं के माध्यम से लोग सरकार को समझा सकते हैं। जैसे जब सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट पास हुआ तो आपने देखा चाहे वो शाहीन बाग हो या कहीं और बहुत सारे स्थान थे जहां पर सरकार का विरोध किया गया और धरना प्रदर्शन किया गया और कई जगह जुलूस निकाले गए। साथ ही साथ अगर कभी ऐसा होता है कि कोई लेबर लॉ बनता है, कोई लेबर लॉ बनता है, तो अगर लेबर्स को ये लगता है कि ये जो लॉ बन रहा है, श्रमिकों को ये लगता है कि ये जो कानून बन रहा है ये क्या है, ये उनका शोषण कर रहा है या उनके लिए उचित नहीं है, तो क्या कर सकते हैं, वो स्ट्राइक कर सकते हैं, हड़ताल कर सकते हैं। इसी तरह हम अपना विरोध जताने के लिए हस्ताक्षर हस्ताक्षर अभियान भी कर सकते हैं, चला सकते हैं। आपने कई जगह पर देखा होगा, दिल्ली में खासकर, कि स्टूडेंट अपना विरोध जताने के लिए एक हस्ताक्षर अभियान या सिग्नेचर मूवमेंट चलाते हैं। कैसे? एक बड़ा सा कागज़ लगा होता है और उस पर अपना विरोध जताने के लिए बोला जाता है कि पंद्रह हज़ार लोगों ने साइन कर दिया, इस प्रकार से। इसके ज़रिए जो बातें गलत हैं और न्याय संगत नहीं है उन्हें सामने लाया जा सकता है। अगर पब्लिक को ये लग रहा है कि सरकार का कोई डिसीज़न गलत है तो सर पब्लिक क्या कर सकती है, उस बात को जो गलत है, न्याय संगत नहीं, उसे सामने लाया जाता है। जैसे भारत में अक्सर राजनीतिक पार्टियों के ऊपर यह आरोप लगता है कि वो चुनाव की प्रक्रिया में बहुत अधिक खर्चा करती हैं और जो बहुत ही रिच कंट्रीज़ हैं उनके नेताओं से भी अधिक खर्चा करती हैं। तो अगर पब्लिक इसके खिलाफ क्या करे, धरना दे या जुलूस निकाले या हस्ताक्षर अभियान चलाए, तो सरकार को इस बात का आभास होगा कि कुछ गलत हो रहा है और जो भी ये सरकार के अत्यधिक खर्चे हैं पब्लिक या जनता इन प्रक्रियाओं के द्वारा उन्हें सामने भी ला सकती है। नेक्स्ट पॉइंट कह रहा है कि अखबार पत्रिकाएँ, एक मिनट, नेक्स्ट पॉइंट क्या कह रहा है, नेक्स्ट पॉइंट कह रहा है कि अखबार कॉमा पत्रिकाएँ यानी न्यूज़पेपर, मैगजीन और टेलीविज़न भी जनता से जुड़े मुद्दे और सरकार की जिम्मेदारियों पर चर्चा करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। कहा जा रहा है कि जो भी अखबार हैं या मैगजीन्स हैं या टेलीविज़न है, ये क्या करते हैं, ये जनता से जो भी मुद्दे जुड़े होते हैं और सरकार की जो भी प्रक्रियाएँ होती हैं, सरकार जो भी जिम्मेदारियों का निर्वहन कर रही होती है, उस पर चर्चा करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। लेकिन ये कितना इम्प्लीमेंट हो रहा है ये आपको खुद महसूस करने की ज़रूरत है कि जो न्यूज़ चैनल्स हैं या पेपर्स हैं या टेलीविज़न्स हैं या मैगजीन्स हैं, वो सरकार को कितना उनकी जिम्मेदारियों का एहसास करा रही हैं, या वर्तमान में आप इसकी तुलना खुद करके देख सकते हो। लोकतंत्र लोगों को भागीदारी का मौका देता है, वहीं यह भी सच है कि सभी वर्गों के लोगों को यह मौका नहीं मिल पाता है। अच्छा, लोकतंत्र एक चीज़ तो लोकतंत्र की खूबसूरती है कि जनता इसमें भाग ले सकती है, लेकिन एक जो सबसे निगेटिव पक्ष क्या है कि सभी वर्ग या हम कहें कुछ कमज़ोर वर्ग को अक्सर ऐसा देखा जाता है कि इस लोकतंत्र में भाग लेने का मौका नहीं मिल पाता है। नेक्स्ट पॉइंट क्या कह रहा है कि लोगों के लिए अन्य भागीदारी का एक, लोगों के लिए भागीदारी का एक अन्य तरीका यह भी है कि वो आंदोलन करें और सरकार और उसके काम करने के तौर तरीकों को चुनौती दें। यहाँ पर कह रहा है कि अगर किसी व्यक्ति को ये लग रहा है कि इस लोकतंत्र में उसे मौका नहीं मिल रहा है, तो उसके पास ये तरीका एक है कि वो अपनी भागीदारी को सुनिश्चित करने के लिए क्या कर सकता है, मूवमेंट कर सकता है, आंदोलन कर सकता है। इससे क्या होगा कि वो सरकार को और उसके जो काम करने के तरीके होगा उसको चुनौती देगा, एक प्रश्न चिन्ह लगाएगा, ताकि सरकार को मजबूर किया जा सके कि वो उन वर्गों को भी मौका दे जिन्हें अभी लोकतांत्रिक प्रक्रिया में मौके नहीं मिल रहे हैं। नेक्स्ट पॉइंट आ जाए, कह रहा है कि आदिवासियों, अल्पसंख्यकों, आदिवासियों, अल्पसंख्यकों, माइनॉरिटीज और वुमेन्स एवं अन्य लोगों की भागीदारी अक्सर इन आंदोलनों के जरिए ही हो पाती है। कल हमने महिला मताधिकार आंदोलन की बात की थी, सफरेज मूवमेंट की बात की थी तो उसमें क्या था कि महिलाओं को जो मताधिकार का अधिकार प्राप्त हुआ है, वोट देने का अधिकार प्राप्त हुआ है, वो आंदोलन के ज़रिए प्राप्त हुआ है। और ये लाइन हमें कल की क्लास को दोहरा रही है कि क्या करना चाहिए। आदिवासी जिन्हें लोकतांत्रिक या लोकतंत्र में पर्याप्त क्या मौके नहीं मिल रहे हैं, वो अल्पसंख्यक और महिलाएँ, ये इन सब की भागीदारी कैसे सुनिश्चित हो सकती है? अगर वो सकारात्मक तरीके से गैर हिंसात्मक आंदोलन करें तो उससे इनकी भागीदारी सुनिश्चित हो सकती है। नेक्स्ट पॉइंट कह रहा है कि विवाद की बात की गई है और कहा गया है कि विवाद तब उभरता है जब विभिन्न संस्कृतियों, धर्म क्षेत्रों और आर्थिक पृष्ठभूमियों के लोग एक दूसरे के साथ तालमेल नहीं बिठा पाते हैं। एक मिनट, यहाँ कुछ गड़बड़ लग रही है। अच्छा, ये नेक्स्ट हेडिंग है, ये हेडिंग मिस है यहाँ पर, रुक जाइए एक मिनट। अगर यहाँ तक हम देखते हैं तो ये हमारा भागीदारी के अन्य तरीके खत्म हो गया है और यहाँ से जो है वो ये है कि लोकतंत्र के जो मुख्य तत्व हैं उसमें एक विवाद भी है कि अगर लोकतंत्र है तो विवाद भी होते रहेंगे, स्वाभाविक है, लेकिन उन विवादों का समाधान किस प्रक्रिया द्वारा किया जा सकता है ये हमें समझना है। कहाँ से? ये पॉइंट नंबर थ्री है, विवाद समाधान, डिस्प्यूट रिजोल्यूशन, विवाद समाधान, या हम कहें इंग्लिश में इसे ही हम बोलते हैं क्या, इसे हम बोलते हैं डिस्प्यूट रिजोल्यूशन। एक मिनट, तो हमें क्या देखना है, रिजॉल्व कॉन्फ्लिक्ट या डिस्प्यूट रिजोल्यूशन, यानी हम अपने जो विवाद होते हैं उनका समाधान कैसे करते हैं, उनको रिजॉल्व कैसे करते हैं। एक मिनट, विवाद समाधान, डिस्प्यूट रेजोल्यूशन, तो इसका हमको देखना है कि रिजॉल्व कॉन्फ्लिक्ट भी कहते हैं, कैसे करते हैं। कहा गया है कि विवाद तब उभरता है जब विभिन्न संस्कृतियों के धर्मों, क्षेत्रों और आर्थिक पृष्ठभूमियों के लोग एक दूसरे के साथ तालमेल नहीं बिठा पाते हैं। मतलब हुआ कि ऐसे लोग जिनके कल्चर सेम नहीं है, जैसे भारत में अगर आप हिंदू और मुसलमानों की बात करें तो उनकी जो संस्कृति है उसमें ज़मीन आसमान का अंतर है, तो वो सेम नहीं है। ऐसे ही अगर हम देखें कि अगर कहीं पर धर्म ज़्यादा है, एक मिनट, हाँ तो चलिए फिर शुरू करते हैं। और कह रहा है कि विवाद तब उभरता है जब विभिन्न संस्कृतियों, यानी भारत में मैं एग्जाम्पल में दे रहा हूँ कि हिंदू और मुसलमानियों के जो कल्चर हैं उसमें बहुत बड़ा एक गैप है। साथ ही साथ कई धर्म भारत में निवास करते हैं, ऐसे ही क्षेत्रों के आधार पर भी विवाद होता है कि ये हमारी क्षेत्र है या हमारी ज़मीन है, और विभिन्न आर्थिक पृष्ठभूमियों के व्यक्तियों के बीच भी कभी-कभी विवाद उत्पन्न हो जाता है आर्थिक असमानता के आधार पर, या जो इकोनॉमिक गैप होता है उसके कारण भी बहुत सारे विवाद होते हैं, या रोजगार के आधार पर भी भारत में बहुत सारे विवाद होते हैं कि किसी खास वर्ग विशेष को रोजगार मिल रहा है, किसी खास वर्ग विशेष को रोजगार नहीं मिल रहा है। तो विवाद तभी होता है जब विभिन्न संस्कृतियों, धर्मों, क्षेत्रों और आर्थिक पृष्ठभूमियों के लोग एक दूसरे के साथ तालमेल नहीं बिठा पाते हैं। मतलब ऐसे लोग जिनका क्या होता है, सह अस्तित्व संभव नहीं हो पाता है, तब क्या होता है, तब विवाद होता है। नेक्स्ट पॉइंट कह रहा है ऐसा तब होता है जब कुछ लोगों को लगता है कि उनके साथ क्या किया जा रहा है, भेदभाव किया जा रहा है। नेक्स्ट पॉइंट कह रहा है कि ये तब होता है विवाद जब किसी खास क्या होगा, वर्ग को ऐसा लगता है कि खास लोगों को ऐसा लगता है कि उनके साथ क्या किया जा रहा है, उनके साथ भेदभाव किया जा रहा है। नेक्स्ट पॉइंट, नेक्स्ट पॉइंट कह रहा है कि लोग अपने विवादों को खत्म करने के लिए वायलेंस या हिंसात्मक तरीके भी अपनाते हैं, जिससे अन्य लोगों में भय और असुरक्षा की भावना फैलती है। जैसे सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट में क्या हुआ कि लोगों ने उसका विरोध किया और उस विरोध में हिंसा भी हुई, और उस हिंसा का नकारात्मक प्रभाव ये हुआ कि लोगों में, अन्य लोगों में क्या हुआ, भय और असुरक्षा की भावना फैल गई।
तो ये क्या कह रहा है कि सरकार की जिम्मेदारी होती है लोकतंत्र में कि वह विवादों का समाधान करे। कह रहा है कि लोकतंत्र का स्वाभाविक नेचर ये है कि वहाँ पर विवाद होंगे, विवाद होने स्वाभाविक हैं, लेकिन सरकार की यह जिम्मेदारी है कि सरकार उन विवादों का समाधान करे। नेक्स्ट पॉइंट क्या कह रहा है कि धार्मिक जुलूस और उत्सव कई बार समस्या का कारण बनते हैं। कह रहा है कि जो धार्मिक जुलूस होते हैं, किसी धर्म विशेष से संबंधित जुलूस या किसी धर्म विशेष से संबंधित कोई फंक्शन या उत्सव होता है तो वो अक्सर समस्या का कारण बनते हैं। एक एग्जाम्पल दिया गया बड़ा अच्छा सा कि उदाहरण के लिए धार्मिक जुलूस किस रास्ते पर निकले या कई बार विवाद का कारण बन जाता है। धार्मिक जुलूस किस रास्ते से निकल रहे हैं, कई बार ऐसा कारण बनता है। अभी दो साल पहले एक घटना भी हुई थी कि एक खास वर्ग विशेष के ऊपर हमला किया गया था और एक लड़के की मृत्यु हो गई थी। तो जुलूस कई बार हिंसा का कारण बनता है। इसी में आगे कह रहा है कि कई बार हिंसा भड़का भड़कने का खतरा रहता है, कभी-कभी जुलूस के लोग उत्तेजित हो जाते हैं। ऐसा नहीं है कि जहाँ से जुलूस निकल रहा है, जिस गली से निकल रहा है, सिर्फ वहीं के लोग उत्तेजित होते हैं। कभी-कभी ऐसा होता है कि जो लोग जुलूस निकाल रहे हैं वही उत्पाती हो जाते हैं और उत्पात मचाते हैं, उत्तेजित हो जाते हैं। नेक्स्ट पॉइंट, कभी लोग जुलूस पर पत्थर फेंकने या उसे रोकने की कोशिश करते हैं। ये घटना भारत में अक्सर होती है कि एक धर्म विशेष, कोई भी धर्म हो सकता है, उसका जब कोई, कोई रैली निकलती है, उसका कोई जुलूस निकलता है, तो उस पर क्या होता है, लोग पत्थर फेंकने की कोशिश करते हैं, या जब वो किसी गली विशेष या मार्ग विशेष से निकलती है तो उस पर अक्सर हमले की घटनाएँ सामने आती हैं। नेक्स्ट पॉइंट क्या कह रहा है? नेक्स्ट पॉइंट कहता है कि सरकार, सरकार खासकर पुलिस ऐसे मौकों पर बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। नेक्स्ट पॉइंट कह रहा है कि सरकार और खासकर पुलिस ऐसे मौकों पर बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। पुलिस की जिम्मेदारी क्या है? पुलिस की जिम्मेदारी यह सुनिश्चित करने की होती है कि आपस में टकराव की स्थिति ना पैदा हो। ये लाइन कह रही है कि पुलिस की ये जिम्मेदारी है कि वो टकराव की स्थिति को रोकने का प्रयास करे ताकि जो भी हो शांतिपूर्ण सौहार्दपूर्ण व्यवहार या माहौल वातावरण बना रहे, हिंसा न भड़के। वह सभी पक्षों को एक जगह बिठाकर बात करवाती है ताकि विवाद, विवाद का समाधान निकल सके। पुलिस की ये जिम्मेदारी है लोगों के बीच विवाद ना हो, और कभी ऐसी स्थिति उत्पन्न भी हो जाती है तो पुलिस का यह दायित्व तो है, कर्तव्य है कि वो लोगों को एक जगह कर बैठाकर उस विवाद का क्या करे, कॉन्फ्लिक्ट को रिजॉल्व करने की कोशिश करे। नेक्स्ट पॉइंट कह रहा है कि नदियां भी, जैसे धार्मिक उत्सव भी एक प्रकार की कभी-कभी विवाद उत्पन्न करते हैं, वैसे ही भारत में नदियां भी कई बार विवाद का कारण बन जाती हैं। कुछ नदियां एक से अधिक राज्यों से होकर बहती हैं, कह रहा है कि भारत में नदियाँ भी विवाद का एक बड़ा कारण है, क्योंकि नदियों के बारे में अक्सर ये ऐसा होता है कि वो कई राज्यों से होकर गुजरती हैं, जिससे अक्सर उनके बीच पानी के बंटवारे को, यानी नदी के पानी के बंटवारे को लेकर विवाद हो जाता है। जैसे जिन राज्यों में नदी गुजरती है उनके बीच में नदी के पानी का बंटवारा विवाद का कारण बन जाता है। उदाहरण भी दिया गया है कि कर्नाटक और तमिलनाडु के ये बड़ा ही चर्चित विवाद रहता है, जिसका किस लिए कर्नाटक और तमिलनाडु जो भारत के दो दक्षिण भारतीय एकदम दक्षिण में दो, दो, दो राज्य हैं, उनमें क्या है, कावेरी नदी है जो दोनों राज्यों से होकर बहती है। कर्नाटक में भी इसका जल जाता है, कर्नाटक उद्गम होता है और कर्नाटक तमिलनाडु से होकर बहती है। तो अक्सर कर्नाटक और तमिलनाडु के बीच कावेरी नदी के जल के बंटवारे को लेकर विवाद उत्पन्न हो जाता है। तो अगर ऐसा विवाद उत्पन्न हो रहा है तो सरकार का ये दायित्व तो है कि वो क्या करे, इस विवाद का समाधान करे। और इसके लिए इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का एक आर्टिकल है, आर्टिकल 262, अगर मुझे ठीक से याद आ रहा है तो अंतर्राज्यीय नदियों और नदी घाटियों से संबंधित जो विवाद की बातें आती हैं वो किसके अंतर्गत आती हैं, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन या भारतीय संविधान के आर्टिकल दो सौ बासठ के तहत ये कहा गया है कि सरकार क्या करती है, ऐसे विवादों का समाधान करेगी। तो आर्टिकल याद हो जाए तो बेहतर है, नहीं तो ये याद रखिए कि लोकतंत्र का एक मुख्य एलिमेंट विवाद भी है, लेकिन उस विवाद को समाधान करना या उस विवाद को रिजॉल्व करना जिम्मेदारी किसकी है, सरकार की है। तो चलिए आज की लास्ट हेडिंग ले लेते हैं। अब जो लोकतंत्र का अन्य मुख्य तत्व है या की एलिमेंट है वो क्या है, इसको समझते हैं। ये कह रहा है इक्वालिटी एंड जस्टिस, यानी समानता एवं न्याय। इक्वालिटी एंड जस्टिस। अब समानता और न्याय क्या है इसको समझते हैं। लोकतांत्रिक सरकार के मुख्य विचारों में से एक न्याय और समानता है। यहाँ पर कह रहा है कि लोकतांत्रिक जो सरकार होती है उसके मुख्य विचारों में न्याय और समानता के प्रति वचनबद्ध होना भी है, यानी जो भी लोकतांत्रिक सरकार है उसके लिए ज़रूरी है कि वो समानता लाए और न्याय करे। लेकिन एक चीज़ याद रखिएगा कि ये दोनों जो शब्द हैं ये एक दूसरे पर अंतर्निर्भर हैं। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, न्याय और समानता को एक दूसरे से अलग नहीं किया जा सकता है। पीछे बता चुका हूँ कि एक दूसरे से अलग क्यों नहीं किया जा सकता है, क्योंकि अगर आपको न्याय की स्थापना करनी है तो आपको ज़रूरी है कि सभी नागरिकों के बीच आप समानता लाओ, किसी के साथ कोई विशेष व्यवहार ना करो। कुछ अपवाद हैं, उनकी आगे क्लास में बात करेंगे, लेकिन सरकार का लोकतंत्र में एक प्रमुख भूमिका यह भी है कि किसी खास विशेष वर्ग, धर्म या किसी भी व्यक्ति के साथ कोई भेदभाव ना हो। तो ये जो कह रहा है वो कह रहा है पॉइंट टू कि न्याय और समानता को एक दूसरे से अलग नहीं किया जा सकता है। न्याय और समानता एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। कैसे?
न्याय तभी प्राप्त हो सकता है जब सब लोगों के साथ बराबरी का व्यवहार हो। ये पॉइंट बड़ा इंपॉर्टेंट है और ये क्या दे रहा है, इस पूरी हेडिंग का क्रक्स दे रहा है, या हम कहें मलाई दे रहा है। कैसे? अगर आप समानता नहीं स्थापित करते हो, मान लिया, एक मिनट, अगर आप समानता स्थापित नहीं करते हो तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब सीधी सी बात है, अगर आप समानता स्थापित नहीं कर रहे हो तो आप कभी भी न्याय नहीं कर पाओगे। अगर आप असमानता, लोगों के बीच भेदभाव कर रहे हो तो क्या आप न्याय कर पा रहे हो? बिल्कुल नहीं कर पा रहे हो। और वो जो लाइन थी वो यही कह रही थी कि न्याय तभी प्राप्त हो सकता है जब लोगों के साथ क्या किया जाए, न्याय तभी प्राप्त हो सकता है जब लोगों के साथ बराबरी का व्यवहार किया जाए। लोगों के साथ क्या किया जाए, लोगों के साथ जो भी व्यवहार किया जाए इक्वल किया जाए, किसी सबके साथ सेम व्यवहार किया जाए, किसी के साथ ऐसा ना हो कि ज़्यादा व्यवहार किया जाए, किसी को कम व्यवहार किया जाए, या किसी को ज़्यादा फ़ायदा पहुंचाया जाए, किसी को फ़ायदा ना पहुंचाया जाए। तो अगर सरकार भेदभाव नहीं कर रही है तो इसका मतलब है कि अगर सरकार क्या कर रही है, बराबरी का व्यवहार कर रही है, तो सरकार न्याय की भी स्थापना कर रही है। इसके आगे कह रहा है, सरकार भी समानता और न्याय की ज़रूरत को पहचानती है और उन समूहों के लिए विशेष प्रावधान करती है जो समाज में अब भी बराबर नहीं माने जा रहे हैं। सरकार यहाँ पर क्या कह रहा है कि सरकार क्या करती है, अगर कुछ ऐसे खास समूह या वर्ग हैं जिनके साथ क्या किया जा रहा है, समानता का व्यवहार नहीं किया जा रहा है, तो उनके साथ विशेष प्रावधान करती है। अब यहाँ पर यह जान लीजिए, जो वर्ग जिसका क्या हो रहा है कि जिसके साथ क्या हो रहा है, कभी बराबर व्यवहार नहीं हुआ है, अगर सरकार उसके साथ क्या करती है, कुछ स्पेशल प्रोविजन उसके लिए करती है, कुछ विशेष व्यवहार करती है, तो ये नहीं समझा जाएगा कि सरकार न्याय की स्थापना नहीं कर रही। जैसे मैं कह रहा हूँ, चलिए एग्जाम्पल आगे दिया उसी से समझते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल ही दिया है, जैसे हमारे समाज में यह आम प्रवृत्ति है कि लोग लड़कों की देखभाल लड़की से ज़्यादा करते हैं। इसका मतलब है कि समाज लड़कियों को उतना महत्व नहीं देता जितना लड़कों को देता है। ये कह रहा है कि भारत में अगर आप देखो, अभी वर्तमान में तो परिस्थितियाँ काफ़ी बदल गई हैं, लगभग लड़का और लड़की में समानता आ गई, लेकिन कह रहा है कि अगर पास्ट में आप देखो तो लड़के और लड़की में खास तौर पर एक भेदभाव किया जाता था और लोग लड़कों को महत्व ज़्यादा देते थे। तो क्या हुआ, इससे क्या होगा, लड़कियों की प्रगति पर नकारात्मक प्रभाव पड़ेगा। अब नेक्स्ट इसी संबंध में, एग्जाम्पल के संबंध में कहा जा रहा है कि सरकार ने कुछ विशेष प्रावधान किए हैं जिससे लड़कियाँ अपने साथ होने वाले अन्याय से छुटकारा पा सकेंगी। ये पॉइंट कह रहा है कि चूंकि भारतीय समाज ऐसा था कि लड़कों को कभी खास महत्व दिया जाता था और लड़कियों को क्या किया जाता, उस महत्व से वंचित किया रखा जाता था।
तो सरकार ने क्या किया, लड़कियों के लिए कुछ स्पेशल प्रोविजन किए और उससे क्या हुआ, अब ये जो सरकार विशेष प्रावधान कर रही है इसको ये नहीं माना जाएगा कि सरकार न्याय की स्थापना नहीं कर रही, क्योंकि सरकार किसी खास वर्ग विशेष के साथ क्या कर रही है, उसको ज़्यादा महत्व दे रही है। ऐसा नहीं है, सरकार का काम है कि सबको समान धरातल पर लाना। अब अगर उसमें से कोई बहुत ही नीचे है और सब समान धरातल पर नहीं है तो सरकार की जिम्मेदारी है कि जिस फोर्स से वो बाकी सबको ऊपर उठाएगी, तो अगर यहाँ पर वन फोर्स लग रहा है, वन फोर्स लग रहा है, तो जो ऐसा वर्ग जिस जो काफ़ी पीछे है उसको ऊपर उठाने के लिए हो सकता है यहाँ पर टू फोर्स लगे। तो यहाँ पर यह नहीं कहा जाएगा कि इसके साथ विशेष प्रावधान हो गया। सरकार अगर इसके साथ विशेष प्रावधान कर रही है तब भी आप ये देखिए कि सरकार स्थापना किसकी कर रही है, न्याय की। क्यों? क्योंकि सरकार इन चारों व्यक्तियों को बराबर लाना चाह रही है। तो ये इसका कॉन्सेप्ट है, क्रक्स है। अब उदाहरण स्वरूप कहा गया है कि लड़कियों के साथ जो भेदभाव या अन्याय हुआ सरकार ने उसको कम करने का कैसे प्रयास किया और कैसे कर रही है। सरकारी स्कूल और कॉलेजों में लड़कियों की फीस खत्म कम करने का प्रावधान किया गया है। यानी ये पॉइंट कह रहा है कि जो भी सरकारी स्कूल और कॉलेज हैं उसमें लड़कियों की अधिक से अधिक उपस्थिति सुनिश्चित करने के लिए क्या किया गया है, या तो लड़कियों की फीस खत्म कर दी गई है या 50% कर दी गई है या बहुत कम कर दी गई है। और ये पॉइंट यही प्रोविज़न कर रहा है। तो ये समझना ज़रूरी है समानता और न्याय का कॉन्सेप्ट क्या है, इक्वालिटी एंड जस्टिस का कॉन्सेप्ट क्या है, ये दोनों एक दूसरे के ऊपर निर्भर हैं। क्या? समानता और न्याय। तो ये आज हमने पूरा चैप्टर कवर कर लिया है, चैप्टर नंबर फोर भी पूरा हो चुका है और उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा कि लोकतंत्र के की एलिमेंट क्या है। हमने पढ़ा इक्वालिटी एंड जस्टिस भी पढ़ लिया। तो जो लोकतंत्र के की एलिमेंट थे वो क्या थे? भागीदारी यानी participation, other way of participation, need to resolve conflict यानी विवाद समाधान और इक्वालिटी एंड जस्टिस। तो लोकतंत्र की ये कुछ खास विशेषताएं हैं और लोकतंत्र में कुछ समस्याएं जो उत्पन्न होती हैं उनका समाधान कैसे किया जाए, साथ ही साथ लोकतंत्र में जनता के जुड़े रहने के कौन से कितने माध्यम हैं चुनाव प्रक्रिया या भागीदारी के अतिरिक्त। तो हमने इस चैप्टर में वो सारी प्रक्रियाएं समझ ली जो हमें देखना चाहिए था। तो उम्मीद है कि ये चैप्टर आपको पूरा पसंद आया होगा और जो भी ये पीडीएफ है ये आपको ग्रुप में, सॉरी ग्रुप बोल रहा हूँ मैं, ये पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, तो उसकी चिंता मत करिए। जो भी पीडीएफ है ये आपको टेलीग्राम चैनल पर भेज दी जाएगी। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो, सबसे पहले तो एक बात कि अपनी सुरक्षा करिए, क्योंकि जो महामारी का दौर है वो अपने चरम पर है, क्लाइमेक्स पर पहुंच चुका है। और यहाँ पर यह आपके लिए ज़रूरी है कि आप अपनी किसी भी प्रकार से सुरक्षा करें और आपकी जिम्मेदारी है कि न सिर्फ केवल आप अपनी सुरक्षा करें बल्कि आप अपने परिवार के अन्य सदस्यों के भी, जो भी आपके परिवार में आपसे बड़े बूढ़े बुजुर्ग जो भी हैं या छोटे भाई बहन हैं, तो सबकी देखभाल करने का दायित्व तो भी आप ही का है, तो उसका उचित ढंग से निर्वहन करें। खैर, मुझे यकीन है कि आप सब ऐसा कर रहे होंगे। ये चैप्टर नंबर फोर हमने कंप्लीट किया। कल हम उम्मीद करेंगे कि चैप्टर नंबर फाइव भी कंप्लीट कर लें। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिए, खुद वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करिए और खुद भी चैनल को सब्सक्राइब करिए, ताकि जैसे ही हम नेक्स्ट चैप्टर अपलोड करें या कल हम साइंस की वीडियो बनाएंगे तो साइंस की जैसे वीडियो लेकर आएँ तो आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिले और आप उससे लाभान्वित हो सकें। तो तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।